हलो मेरा नाम डॉक्टर दिपर केड़ेकर है मैं मनोविकार सेक्स रोग सम्मोन तथा वेसल मुक्ति तग्य हूं महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं सरवच्य नयाले ने कुछ दिन पहले एक अईतियासिक फैसला दिया वह सम्मान के साथ में मौत का हक सम्मान के साथ में मौत का हक इच्छा मृत्य को सशर्त मान्यता दी सरवच्य नयाले सरवच्य नेयले ने इसा भी कहा है कि हर व्यक्ति को गरिमा के साथ में मरने का अधिकार है और सरवच्य नेयले ने दिशानिरदेश दिया है कि वह कानून बनने तक यह जो दिशानिरदेश है वो प्रभावी रहेंगे इसमें ऐसा है कि कोई भी व्यक्ति जब वो जिवीत है तो वो अपना बृत्ति पत्र लिख सकता है इच्छा बृत्ति पत्र लिख सकता है लिविंग विल लिख सकता है जिसमें वो लिख सकता ऐसा है कि मुझे कोई बीमारी ऐसी हुई कि जो बीमारी से मैं ठीक नहीं हो सकता म इसी एक स्थिती है कि अभी मरने माला हूं मगर अभी मरनी रहा हूं तो उस समय जो सपोर्ट वेंडिलेटर से या सपोर्ट सिस्टेम है जो भी कोई चालू है उसको जिवित रखने के लिए वो निकाली जाए तो ऐसी लीविंग विल उसने करके रखी है इच्छा मृति पत्र लिखके रखा है तो फिर वो मृति पत्रब मेडिकल बोड को सवपा दिया जाता है और मेडिकल बोड उसके ओपर निरने लेगा और वो सपोर्ट सिस्टीम निकाली जाएगे और वेक्ति को मरने देंगे मगर ऐसी कोई चिठी उसने दिखी नहीं है तो फिर वो वेक्ति जो कुमा में है जहां से ठीक नहीं हो सकता या ऐसी स्थिती में है कि जहां से ठीक नहीं होने माला ऐसी बिमारी है तो फिर उसके परीजन और ठीटिंग डॉक्टर्स जो ठीक करना डॉक्टर्स है वो मिलके तो जब तक ये कानून बनता नहीं तब तक ये जो है ये निर्देश प्रभावी रहेंगे सर उच्छे नया लेगे तो इसमें ये मगर थोड़ा सा प्राब्लेम इसमें ये ऐसा सकता है कि जिनको आत्मत्या करनी की है वो ऐसा लिखे रखेंगे और बोलेंगे हमको कोई बचाओ मत और हमको मरने दो तो इसमें रहासा प्राब्लेम उसमें आ सकता है ये जो इच्छा मृत्य है कि भई सम्मान के साथ में मरने देना इसमें दो प्रकार है एक एक एक्टिव यूथेनेसिया जिसमें उसको جहरीला इन्जेक्षन देके उसको ब्यक्तिय उसको मार दिया जाता है जो ऐसी बीमारी है अक्टिवी सनेस या जो हमारे हां थेश में गहर कानूनी है और दूसरा है पैसिव amongstनेस है पैसिव मतलब कि उसके जो support system है उपो निकाल दो तो पहले ऐसा था कि भई नहीं एबॉर्शन जो है वो ठीक नहीं माना जाता आपने इसमें मगर अभी एबॉर्शन को भी मन्यता दी हुई है क्योंकि एदी मा की तब्वेत एदी खराब हो सकती है वो डिलिवरी होके तो फिर एबॉर्शन लिगलाइस कर दिया गया है कि मा की तब्वेत को मा की जीवित को एदी कोई प्राब्लेम होगा तो एबॉर्शन अला उड़े तो वैसे ही इसमें कुछ होगा कि जब तक मतलब उसमें लिखे रखा हुआ है और अभी मरना मतलब उसको प्राब्लेम नहीं है जो वेक्ति ऐसा लिखे रखता है उसको मरना प्राब्लेम नहीं है मगर उसको जीवित रहने का प्राब्लम है कि वो जीवित रहना उसके लिए बहुत तकलिप दे हो सकता है तो ऐसे वेक्ति को आराम से मरने दो गई तो ये जरूर एक अच्छा कदम है क्योंकि 42 साल तक अरोना शानबाग केम होस्पिटल में एक नर्स थी और 42 साल तक वो कोमा में थी मगर उससे में एक आनुन नहीं था इसलिए उसको कुछ नहीं कर सके 2015 में उसकी डेथ होई जब मालूम था कि ये कुछ ठीक होने वाली है नहीं मगर उसको कुछ नहीं कर सके सपोर्ट सिस्टिम थी सब उसकी केर ले रहे थे और 42 साल तक वो जिवित रहे है क्या फाइदा ऐसा मतलब कि वेजिटेटिव स्टेट में जिवित रहे के भी फाइदा नहीं है तो ऐसे इसमें कर सकते हैं लोग और मेडिकल बोर ऐसा डिसीजन ले सकता है ये जो मेरा वीडियो जाना से आता लोगों तक फैला ताकि लोगों को इसका मतलब एजूकेशन हो जाए मेरी परीजित ऐसे तीन चार लोग ऐसे है कि अभी जो लोगों को मतलब ऐसा पैसिव उथेनेसिया किया तो अच्छा है मगर लोग भावना में आके नहीं करते वैसा नहीं नहीं ऐसा करेंगे लोगों को डर भी लगता है कि कानून हमको मालूम नहीं है कुछ एक्षन लेंगी पूलीस तो पैसिव उथेनेसिया में यदि उनके परीजन और डॉक्टर ऐसा निरने लेते हैं तो उसको भी काईदे के मांगनता है मिल जाएंगे सुप्रीम कोड के अनुसार वीडियो ज्यादा साथ लोगों को शेयर करो आपको अच्छा लागा तो जरू सब्सक्राइब करो बेल का बटन आएगा मतलब बेल का चिन आएगा उसके उपर प्रेस करो ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आ जाएंगा हमारा जो मिशन है वो है सब के लिए मांसिक स्वास्तिय और एडिक्शन फ्री एंडिया विसन मुक्त भारत उसमें भी आपका हाथ लग जाएंगा आपके वाटसेप ग्रूप के ऊपर फेस्बूक ग्रूप के ऊपर जरू शेयर करो थेंक्यू भेरी मच्च